क्या share market से रोज का पैसा बनाया जा सकता है? आपने सुना होगा बहुत सारे लोगों से कि लोग रोज के पांच हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, इनफैक्ट लाखों रुपए share market से कमा रहे हैं। कैसे? अगर आपको ये जानना है तो आपको intraday trading को समझना पड़ेगा। आज हम बड़े बेसिक से बात करने वाले हैं intraday trading की। हो सकता है आप बिल्कुल नए हो share market में, आपको Intraday के बारे में कुछ ना पता हो, हो सकता है आपको बेसिक जानकारी हो, बट ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी because हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। देखिए Intraday का मतलब क्या होता है। अब Intraday को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि ट्रेडिंग का ही मतलब क्या है share market में। अब हम जब ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं तो लोग अलग-अलग तरीके की ट्रेडिंग करते हैं। एक होता है कि हम Intraday कर रहे हैं, एक होता है लोग स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं, और एक होता है लोग लॉन्ग टर्म के लिए ट्रेड कर रहे हैं। बट लॉन्ग टर्म के लिए जो लोग ट्रेड करते हैं इसे वो ट्रेडिंग नहीं बोलते, इसे वो इन्वेस्टमेंट्स बोलते हैं कि हमने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करी हुई है share market में। तो अब ये Intraday और स्विंग ट्रेडिंग का मतलब क्या है? Intraday का मतलब है कि आपको लगता है आज मान लीजिए कोई कंपनी है रिलायंस, और रिलायंस का शेयर आपको लगता है कि आज बढ़ेगा, क्योंकि आपको लगता है कि वो बढ़ेगा तो आप आज ही उस शेयर को खरीद लेते हैं, पर आपको आज ही उस शेयर को बेचना है। तो Intraday का मतलब क्या हुआ? आज ही खरीदना, आज ही बेचना है। हम ऐसा क्यों करने वाले हैं? क्या मतलब है कि आज ही खरीदे आज ही बेचे? हो सकता है वो पांच दिन में और ज़्यादा बढ़ जाए, हो सकता है दस दिन में, एक महीने में बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो वो एक दिन से अगर ऊपर हो गया तो वो Intraday नहीं कहलाएगा, उसे आप मीडियम टर्म ट्रेडिंग बोल सकते हो या शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग बोल सकते हो। कुछ लोग स्विंग ट्रेडिंग भी बोलते हैं, जिसमें कुछ महीने तक भी वो शेयर्स को होल्ड करके रख सकते हैं। तो इसमें starting from few days to few months हम स्टॉक्स को खरीद के रखते हैं। बट अब एक ही दिन में क्यों ये Intraday इतना ज़्यादा फेमस क्यों हो रहा है? इसका रीजन मैं अभी आपको बताऊंगा कि why it is so famous. So intraday में दो तरीके से लोग ट्रेड करते हैं। एक होता है दे बाय, दूसरा होता है दे शॉर्ट। अब बाय को हम लॉन्ग करना भी बोलते हैं कि हमने इस शेयर पे लॉन्ग किया हुआ है, और जब हम बेच देते हैं कुछ शेयर्स को उसे हम शॉर्ट करना बोलते हैं। अब ये खरीद के बेचने वाला नहीं है, इसका कंसेप्ट बताता हूं मैं आपको। मान लीजिए रिलायंस चल रहा है इक्कीस सौ पचास रुपये पे, बट आपको लगता है कि आज रिलायंस इक्कीस सौ पचास की जगह इक्कीस सौ रुपये का हो जाएगा, पचास रुपये टूट जाएगा। आपको ऐसा लगता है कि आज आज के दिन में रिलायंस पचास रुपये टूटने वाला, आपको ऐसा लगता है। तो अब आपने पहले खरीदा ही नहीं हुआ था, तो आप बेचोगे कैसे जब आपके पास वो शेयर था ही नहीं? बट फिर भी अगर आप उसे बेचना चाहते हो तो हम इसे शॉर्ट सेलिंग कहते हैं, इसे हम शॉर्ट करना कहते हैं। और ये सिर्फ Intraday में पॉसिबल है, ये डिलीवरी में पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप किसी शेयर की डिलीवरी लेकर रख लेते हो, चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए करो या इन्वेस्टमेंट के लिए करो, उसमें आप शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकते। बट आप जब लॉन्ग कर रहे हो तो इसे तो हम शेयर खरीदना कहेंगे कि अगर हमें लग रहा है कि इक्कीस सौ पचास का शेयर आज बाईस सौ रुपये का जाएगा, तो बाईस सौ रुपये का अगर शेयर जाएगा तो इसे हम लॉन्ग करना बोलेंगे, हम खरीदना बोलेंगे। तो मैं Intraday में क्यों खरीदूं? इसका रीजन है, Intraday में आपको मिल जाता है मार्जिन। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, इसे भी समझते हैं। मार्जिन का मतलब क्या है? मार्जिन का मतलब ये होता है कि मेरे पास जी दस हजार रुपये हैं और मैं ट्रेड करना चाहता हूं पचास हजार रुपये का। अब मैं पचास हजार का ट्रेड क्यों करना चाहता हूं? क्योंकि अगर प्रॉफिट होगा तो वो पचास हजार पे होगा और अगर लॉस होगा तो वो भी पचास हजार पे होगा। बट मेरे पास सिर्फ दस हजार रुपये हैं और मैं पचास हजार से ट्रेड करना चाहता हूं, क्योंकि अगर पचास हजार पे पांच हजार का प्रॉफिट हो गया तो आप बड़े ध्यान से देखो, आपकी इन्वेस्टमेंट थी दस हजार, आपको फिफ्टी परसेंट के रिटर्न मिल गए। बट ये फिफ्टी परसेंट के रिटर्न्स के लिए आप मत सोचिएगा दिमाग में, ये, ये रोज पॉसिबल नहीं होता, ये कभी हो जाए तो हो जाए। बट आप Intraday अगर पचास परसेंट का सोच के चल रहे हो तो you are going to lose money actually. ये फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। इसका मतलब ये है कि आपको मार्जिन अगर मिल गया, मार्जिन का मतलब ये है कि आपको दस हज़ार रुपये लगा के पचास हज़ार रुपये का ट्रेड करने का मौका मिल गया। एग्जाम्पल रिलायंस का शेयर मैंने बोला मान लो इक्कीस सौ रुपये का है, और अगर आपको सौ शेयर लेने हैं, अगर आपको सौ शेयर लेने हैं तो आपको कितने रुपए चाहिए? आपको दो लाख दस हजार रुपये चाहिए। अब आप कहोगे जी दो लाख दस हजार नहीं है, तो Intraday अगर आप करेंगे तो आप इसे सीधा डिवाइड बाय फाइव कर दीजिए, सो आपको सिर्फ बयालीस हजार रुपये चाहिए। इसका मतलब है कि आपको मार्जिन मिल रहा है, पांच गुना का मार्जिन मिल रहा है। बट जब आपको ये मार्जिन मिल रहा है तो ये मार्जिन का एक बड़ा फायदा क्या है, इसे समझिए कि प्रॉफिट और लॉस दोनों आपको उस अमाउंट पे हो रहा है जितना आपको मार्जिन मिल रहा है। तो दो लाख दस हजार के हिसाब से अगर आपको बीस हजार का प्रॉफिट हो गया तो आपकी इन्वेस्टमेंट जो थी वो सिर्फ बयालीस हजार रुपए थी। You are getting a lot of more rewards, आपको प्रॉफिट ज्यादा हो सकता है because of the margin, but आपको लॉस भी ज्यादा हो सकता है बिकॉज ऑफ द मार्जिन. तो लोग Intraday क्यों प्रेफर करते हैं और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं, जल्दी से समझ लेते हैं। एडवांटेजेस है intraday trading की कि आपको हाई मार्जिन मिल रहा है और उसके लिए कोई ब्याज भी नहीं लग रहा। अगर आप किसी से उधार लेके काम करोगे तो आपको ब्याज देना पड़ता है, बट Intraday में आपका ब्रोकर आपको विदाउट इंटरेस्ट मार्जिन प्रोवाइड कर देता है क्योंकि उसकी भी ब्रोकरेज बन रही है। दूसरा, आप कभी-कभी देखते हो कि जब आप share market ओपन होता है तो या तो गैप अप ओपनिंग हो जाती है, गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ के खुलती है मार्केट या बहुत ज़्यादा टूट जाती है। बट अब जब आप Intraday करते हो तो ये ओवरनाइट रिस्क नहीं है। रातों रात अगर कोई खबर आ गई किसी स्टॉक के लिए, किसी कंपनी के बारे में, तो अगले दिन वो शेयर बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, टूट सकता है, वो आपके साथ नहीं होगा। तो ओवरनाइट रिस्क इन्वॉल्व नहीं होता Intraday में। और तीसरी चीज़ क्या है कि मार्केट अगर क्रैश भी हो जाती है, कोई स्टॉक डूब भी जाता है, तो भी आप पैसा कमाओगे क्योंकि intraday trading में शॉर्ट सेलिंग पॉसिबल है। अब डिसएडवांटेजेस क्या है, अब लोगों के पास पैसे उतने नहीं होते, मार्जिन मिल जाता है, बट अगर उनके पास नॉलेज नहीं होती तो हाई मार्जिन का मतलब है हाई रिस्क, लॉस भी ज़्यादा हो सकता है। दूसरी चीज़ क्या है, आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आपने Intraday पे ट्रेड लगा रखी है तो हो सकता है कुछ ही मिनटों में आपने जो लेवल सोचा, जो टारगेट सोचा, वो अचीव हो रहा हो, बट अगर आप अपने फ़ोन की तरफ नहीं देख रहे, आप अपने डेस्कटॉप पे नहीं बैठे हुए, आपने अपना ट्रेडिंग अकाउंट नहीं खोला हुआ और आप जैसे डिलीवरी में शेयर्स लेके भूल जाते हो, ऐसा आप Intraday में नहीं कर सकते। हम डिलीवरी में क्या करते हैं, हमने मान लो किसी अच्छी कंपनी के आईटीसी के शेयर ले लिए, बहुत कम रेट पे ले लिए और फिर हम फ्री हो गए। फिर हम अगर पाँच दिन दस दिन अपने डीमेट अकाउंट की तरफ देख भी नहीं रहे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता हमें, क्योंकि हमें पता है कि हमने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टिंग इन्वेस्टमेंट करी हुई है। बट Intraday में आप ऐसा नहीं कर सकते, कुछ ही मिनटों के अंदर हो सकता है सिचुएशन पूरी तरीके से बदल जाए, तो आपको अपना अटेंशन और टाइम देना पड़ेगा। ये यहाँ पे एक डिसएडवांटेज भी है। और तीसरी चीज़ यहाँ पर ये है, लोग इमोशनल ट्रेडिंग करने लग जाते हैं तो लॉस भी करते हैं। सो intraday trading का एक आपको सच्चाई बताऊं, नब्बे परसेंट लोगों का नुकसान होता है, सिर्फ दस परसेंट ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे प्रॉफिट करते हैं और दस परसेंट लोग वो होते हैं जो सीखना शुरू कर देते हैं। देखो, हमारा प्रयास ये रहता है कि आप सीखो, जब तक आप सीखोगे नहीं, आपको अभी टेक्निकल एनालिसिस नहीं आती और आप Intraday करने लग गए। देखो, हम जब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं हमें फंडामेंटल एनालिसिस आनी चाहिए, बट intraday trading के लिए फंडामेंटल्स उतने ज़्यादा एसेंशियल नहीं है। हो सकता है कोई ऐसी कंपनी हो जिसके फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा वीक हो, बट आज एक दिन में दो दिन में वो आपको बहुत अच्छी रिटर्न दे जाए। Intraday trading के अंदर टेक्निकल्स देखते हुए आप ट्रेड कर सकते हो। तो आपको सिर्फ टेक्निकल्स को समझना जरूरी है और टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, आई बटन पे लिंक है, आप उसे जाके देख सकते हैं। इनफैक्ट इस चैनल पे आपको एक प्लेलिस्ट भी दिखेगी share market के ऊपर। So we have made a lot of video जिससे आपको बहुत ज़्यादा एजुकेशन मिलती है जब आप share market के अंदर ट्रेड करना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अब बात आती है कि रियलिटी में अगर हम एक लाइव डेमो देखना चाहते हैं कि किस तरीके से आप लोग Intraday कर सकते हैं, सो यहाँ पे मैं आपको angel one की ऐप पे लेके जाता हूँ और मैं आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ कि intraday trading कैसे होती है। सो here we go. तो अब हम यहाँ पे angel one की ऐप खोल लेते हैं बिकॉज हम अभी लाइव डेमो देखने वाले हैं कि हम intraday trading करते कैसे हैं। अब यहाँ पे जैसे ही आप अपनी वॉच लिस्ट पे जाएंगे आपको दिखेगा कि आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं in whichever stock you are interested. For example आप रिलायंस में इंटरेस्टेड हैं तो आप रिलायंस पे क्लिक कर सकते हैं। अब आप रिलायंस में यहाँ पे एनएसई बीएसई पे दोनों पे प्राइस देख सकते हैं। सो जो भी आपको ठीक लगता है उस पर आप ट्रेड कर सकते हैं। हम यहाँ पे बीएसई पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे angel one की आपका एक फ़ायदा क्या है कि आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है। इनफैक्ट आपको टेक्निकल एनालिसिस की भी यहाँ पे समरी मिल जाती है। तो यहाँ पर यह दिखा रहा है कि बीरिश सिग्नल है यहाँ पे तेरह, बुलिश है छः और न्यूट्रल है आठ। तो आप अगर खरीदने वाले हैं तो हमें बुलिश सिग्नल ज़्यादा मिलने चाहिए और अगर हम अभी सेल करने वाले हैं तो हमें बेरिश सिग्नल ज़्यादा मिलने चाहिए। तो यहाँ पे बेरिश सिग्नल ज़्यादा मिल रहे हैं तो आपको एक समरी मिल रही है। सिमिलरली यहाँ पर आप आरएसआई क्या चल रहा है, एमएसीडी क्या चल रहा है, यहाँ पे टेक्निकल्स में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग-अलग इंडिकेटर्स के हिसाब से यहाँ पे न्यूट्रल रिस्पॉन्स है या कॉल सेलिंग की है, सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पर क्या है, तो आप काफ़ी कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। एंड सिमिलरली जो आप ये समरी देख रहे हैं, आप वन मिनट के टाइम फ्रेम पर देखना चाहते हैं, तीन मिनट पर देखना चाहते हैं, पाँच मिनट पर देखना चाहते हैं, पंद्रह मिनट पर देखना चाहते हैं, तीस मिनट पर देखना चाहते हैं, तो ऑलमोस्ट आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो सिग्नल आ रहा है वो एक बेरिश सिग्नल आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप इसे खरीदना चाहते थे तो आप बाय पे क्लिक करेंगे और आप जैसे मैंने बोला कि अगर गिरती हुई मार्केट से भी पैसा कमाना है तो आप शॉर्ट सेल भी कर सकते हैं। सो अगर आप बाय करते हैं तो आप यहाँ पे क्वांटिटी डाल सकते हैं कि आपको कितनी क्वांटिटी चाहिए। फॉर एग्जांपल आप दस क्वांटिटी में खरीदना चाहते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, अगर आप इसकी डिलीवरी लेते हैं तो आपको इक्कीस हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये खर्च करने हैं, बट अगर आप Intraday में करेंगे ट्रेड तो आपको सिर्फ तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये चाहिए। तो यहाँ पे आप मार्केट प्राइस पे ना लेके लिमिट प्राइस भी अपना डाल सकते हैं कि आप टू वन फाइव टू पे नहीं, टू वन फाइव वन पर खरीदना चाहते हैं या फाइव जीरो पर खरीदना चाहते हैं, तो आप अपना एक लिमिट प्राइस डाल सकते हैं। तो जब वो प्राइस हिट होगा तभी आपको ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। तो अभी हम जैसे देख रहे थे कि अगर आप बाय करेंगे तो इस तरीके से करेंगे। सिमिलरली हम देख लेते हैं अगर आप सेल करेंगे तो आप किस तरीके से करेंगे। सिमिलर तरीके से यहाँ पे हमारा प्रोसेस रहेगा। क्वांटिटी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, आप दस है, बीस है, पचास है, कुछ भी हो सकता है। एंड आप मार्केट प्राइस पे सेल करना चाहते हैं तो आप मार्केट प्राइस पे सेल कर सकते हैं। Intraday करना चाहते हैं, डिलीवरी करना चाहते हैं, चॉइस is yours. बस यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है कि शॉर्ट सेल में डिलीवरी पे आप ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। शॉर्ट सेल सिर्फ Intraday के लिए पॉसिबल है। तो सेम डे खरीदना है, सेम डे बेचना है। तो अब यहाँ पर आपको एक बेसिक कंसेप्ट यहाँ पे समझ आ गया कि किस तरीके से आप यहाँ पे angel one की ऐप में आप intraday trading कर सकते हैं। मेन यहाँ पे फायदा यह है कि आपको मार्जिन मिल रहा है एंड आप मार्जिन को यूज़ कर सकते हैं। सो, अभी आपने देखा कि angel one की ऐप पे कितना आसान है अगर आप Intraday के अंदर लॉन्ग करना चाहते हो, इनफैक्ट शॉर्ट करना चाहते हो। बट अब एक चीज़ और समझनी है आपको कि जब आप ट्रेड कर रहे हो Intraday के अंदर, you have to be very disciplined. आपको टाइमिंग का बड़ा ध्यान रखना है। मार्केट सवा नौ बजे आपके लिए खुल गई है, आपको लग रहा है साढ़े तीन बजे तक आपके लिए ओपन है, बट ऐसा नहीं है। आपको अपनी पोजीशन को तीन दस तक स्क्वेयर ऑफ करना है। अब ये स्क्वेयर ऑफ क्या होता है इसे भी समझ लेते हैं। जब हम स्क्वेयर ऑफ करना बोल रहे हैं इसका मतलब क्या है। देखिए, अगर आपने, अब मैंने आपको बताया था दो चीज़ें आप कर सकते हो, या तो आप लॉन्ग कर सकते हो या आप शॉर्ट कर सकते हो। इन दोनों को समझ लेते हैं, बहुत ईजी है। लॉन्ग करने का मतलब है हमने शेयर्स खरीदे। सो जब आप खरीदोगे, मान लो आपने दस शेयर खरीदे तो ये प्लस टेन हो जाएगा, आपने रिलायंस के दस शेयर खरीद लिए। अगर आपने शॉर्ट किया तो आपके डीमेट अकाउंट में दिखाएगा माइनस टेन। तो आपने अगर शॉर्ट किया होगा तो माइनस में दिखा रहा है, बट आपके पास तो शेयर है ही नहीं। तो अगर आप तीन दस से पहले आप दोबारा से अपने शेयर्स नहीं खरीदते, मतलब स्क्योर ऑफ नहीं करते पोजीशन को, तो आपका ब्रोकर आपके बिहाफ पे स्क्योर ऑफ कर देगा। तो ये आपको नहीं करना, आपको उसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज भी पे करने पड़ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको तीन दस से पहले पहले खुद पोजीशन को स्क्योर ऑफ करना है, चाहे आपका प्रॉफिट हो रहा हो चाहे आपका लॉस हो रहा हो, दोनों ही केसेस में स्क्योर ऑफ एसेंशियल है। यहाँ पे भी देखिए, अगर आपने शेयर्स खरीदे और मान लीजिए तीन दस से पहले पहले आपको प्रॉफिट हो जाता है, तो आपको अपनी पोजीशन को स्क्योर ऑफ करना पड़ेगा। स्क्योर ऑफ का मतलब है कि अगर आपने दस खरीदे तो दस को बेचना भी पड़ेगा। तो अगर आपने इसे बेच दिया, net position zero, net position zero, और ये आपका तीन दस से पहले होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो क्योंकि मार्केट साढ़े तीन बजे क्लोज हो जाती है, आपका ब्रोकर आपके बिहाफ पे पोजीशन को स्क्योर ऑफ करेगा। सो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। Now when you are doing intraday trading, आप इस चीज़ को समझ के चलिए कि आप ट्रेड कर रहे हो and trading involves risk, trading में रिस्क इन्वॉल्व रहता है। तो आप पहली बात तो सीखिए। आज इस वीडियो के बाद अगर आप ये डिसीजन ले लेते हैं कि मैं Intraday अब सीखना शुरू करूंगा, that will be a very good decision. मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आज आपने इस वीडियो को देखा, आप इंस्पायर होकर आपको लगा अरे नहीं हम कल से पैसा बनाएंगे, Intraday ट्रेड करेंगे और हम पाँच दस हज़ार रुपये रोज़ कमाएंगे। आप कमा सकते हो, बट आप सबसे पहले सीखिए, यू नीड टू लर्न। और मैंने बोला इसके लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, आपको चार्ट एनालिसिस सीखना है। इसमें बहुत सारी स्ट्रैटेजीज भी यूज़ होती है intraday trading के लिए। हर व्यक्ति जो आज की डेट में ट्रेड कर रहे हैं उनकी सबकी अपनी इंडिविजुअल स्ट्रैटेजीज हैं जो वो यूज़ करते हैं। तो आप अलग अलग लोगों से भी सीख सकते हो और आपको जो स्ट्रैटेजी अपने लिए अच्छी लगती है उसे आप अपना सकते हैं। एंड मैं हमेशा इस चीज़ पर फोकस करता हूँ कि आप पहले पेपर ट्रेड कीजिए, पेपर ट्रेडिंग पे फोकस कीजिए कि आप जो भी करने वाले हैं, आप रियल में पैसा लगाने से पहले आप एक बार पेपर ट्रेड करके ज़रूर देखो। जब आपके पेन एंड पेपर से आपको रिजल्ट्स मिलने लग जाए, आपकी जो एक्यूरेसी है सिक्सटी टू एट्टी परसेंट के बीच में आने लग जाए, only then invest with real money. ये आ, लोग भी बोलते हैं और मैं भी चलो इस चीज़ को मानता हूँ कि जब तक आप रियलिटी में ट्रेड नहीं करोगे, आप पैसा नहीं लगाओगे, आप थोड़ा बहुत लॉस बुक नहीं करोगे, तब तक आपको सीखने को नहीं मिलेगा। आपको सीखने को अगर चाहिए तो आपको रियलिटी में ट्रेड करना पड़ेगा। So I always agree with this point, but फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि आप पहले पेपर ट्रेड कीजिए। अब intraday trading को लोग फुल टाइम प्रोफेशन लेके भी चलते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऑफिस नहीं जाते, कोई जॉब नहीं करते, वो सिर्फ intraday trading करके लाखों रुपए कमाते हैं। मैं भी वैसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो इसमें वो डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रेडिंग्स भी इन्वॉल्व कर लेते हैं। सो, इसका मतलब ये नहीं सिर्फ वो Intraday ही करते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग, फ्यूचर सब मिला के वो ट्रेड करते हैं। बट अब बात यह है कि उनका ये फुल टाइम प्रोफेशन है, फुल टाइम टाइम दे रहे हैं। बट अगर आप सीखना चाहते हो, आप Intraday को सीखना चाहते हो, तो आपको मार्केट आवर्स के अंदर अपने डीमैट अकाउंट में लॉगिन करके बैठना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा मार्केट कैसे जा रही है। आपको पेपर ट्रेड करना है, सो इसके लिए टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि बस एक बार आपने एक वीडियो देख ली और हो गया काम।
आपको अगर आप stock market को टाइम देने के लिए रेडी नहीं हो तो आप यहाँ से पैसा कमा के नहीं जाओगे। आप सोच रहे हो कि मैं ठीक है कभी कभी मैंने कोई वीडियो देख लिया, कभी कभी कोई ट्रेड कर दिया और उसमें बाई चांस मेरा प्रॉफिट हो गया तो हर बार प्रॉफिट होगा, it is not possible. So focus on learning and उसके लिए हम आपके लिए लगातार वीडियोस बना रहे हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया आप लाइक कर सकते हैं, अगर आपके कुछ सवाल है आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। एंड आप डेफिनेटली जिन टॉपिक्स के ऊपर चाहते हैं हम आपके लिए वीडियोस बनाएं, आप नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। angel one पे अपना अकाउंट खोलने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। angel one का जो फायदा मैंने आपको बताया कि है अकाउंट अगर आप अपना ओपन करते हैं कि आपको टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज़्यादा ईजी हो जाती है, समराइज फॉर्म में आपको मिल जाती है, तो वो भी आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। Finally, I will see you in the next video. Till that time, you can subscribe this channel, follow us on Facebook and go self-made.